जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? यदि चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हम शुरू करते हैं कंप्यूटर प्रश्नों की ये महत्वपूर्ण सीरीज। दोस्तों, ये कंप्यूटर प्रश्न आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है? दोस्तों, ये तो हम जानते ही है कि कंप्यूटर आज के समय में हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग हो गया है। हम कोई भी काम करते हैं तो कंप्यूटर के जरिए बहुत ही आसानी से उस काम को पूरा किया जा सकता है। तो दोस्तों, इसे खोजा किसने, बनाया किसने, आविष्कारक कौन है? Option A von Neumann, option B J S Kilby या फिर option C Charles Babbage, option D इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, कंप्यूटर के आविष्कारक है Charles Babbage, father of computer Charles Babbage. बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है फादर ऑफ कंप्यूटर। प्रश्न संख्या दो, कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? दोस्तों, ये भी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, अक्सर हमें पता भी होना चाहिए कि कंप्यूटर को हिंदी में बोला क्या जाता है। दोस्तों, हिंदी हमारी मातृभाषा है, तो जितना हो सके हमें हिंदी में भी जानकारी होनी चाहिए। तो कंप्यूटर जो एक यंत्र है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, उसे हिंदी में क्या बोला जाता है? तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, संगणक कंप्यूटर का हिंदी नाम है। दोस्तों, प्रश्न संख्या तीन, सबसे पहला कंप्यूटर का नाम क्या था? दोस्तों, जो सबसे पहला कंप्यूटर था उसका नाम क्या था? Option A Cray one, option B ENIAC, option C Param या फिर ऑप्शन डी सिद्धार्थ। तो दोस्तों, जो सबसे पहला कंप्यूटर था वो था एनिएक। यदि हम क्रे वन की बात करें तो दोस्तों ये फर्स्ट सुपर कंप्यूटर था। प्रश्न संख्या चार, यदि किसी कंप्यूटर में एक से अधिक प्रोसेसर हैं तो जाना जाता है। तो दोस्तों, आपको बताना है कि एक कंप्यूटर है उसमें एक से ज़्यादा प्रोसेसर है तो उसे क्या कहा जाता है? Option A uni processor, option B multi processor, option C multi threaded या फिर ऑप्शन डी मल्टी प्रोग्रामिंग। तो दोस्तों, उसे हम बोलते हैं मल्टी प्रोसेसर, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या पाँच, आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई? दोस्तों, मॉडर्न कंप्यूटर, मॉडर्न कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम 1946 में हुई। दोस्तों, 1946 में आधुनिक कंप्यूटर की खोज हुई।
प्रश्न संख्या छह, ब्लूटूथ का आविष्कारक कौन है? दोस्तों जो ये ब्लूटूथ है हम अपने डिवाइस में डाटा को ट्रांसफर करने के लिए करते हैं बिना किसी वायर के through. Wireless data transfer media है दोस्तों ये ब्लूटूथ। तो आपको बताना है इसके आविष्कारक कौन है। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, Ericsson is the founder of Bluetooth. दोस्तों इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमारे जनरल लाइफ से संबंधित प्रश्न है दोस्तों। इसी तरह के प्रश्न एग्जामिनर हमसे एग्जाम में पूछता है। फर्क थोड़ा सा इतना होता है कि घुमा फिरा के पूछ लिया जाता है। ब्लूटूथ के आविष्कारक कौन है? तो ऑप्शन ए एरिस्कन। प्रश्न संख्या सात, कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब आई? दोस्तों आपको बताना है कि कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब आई। तो दोस्तों ऑप्शन डी 1960 में, 1960s में। प्रश्न संख्या आठ, सीपीयू में कंट्रोल यूनिट, मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। कंप्यूटर में सीयू कंट्रोल यूनिट होता है, मेमोरी होती है और तीसरा कौन सा होता है? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट अर्थात एएलयू। ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। हमारे सीपीयू में मेन तीन पार्ट होते हैं, कौन कौन से? सीयू होता है, मेमोरी होती है और ALU arithmetic logic unit बोला जाता है। सीयू को कंट्रोल यूनिट बोला जाता है। कई बार इनकी फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है, तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, एक प्रश्न से आपके बहुत सारे प्रश्न सॉल्व हो जाते हैं। एएलयू का पूरा नाम अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, सीयू का पूरा नाम कंट्रोल यूनिट। प्रश्न संख्या नौ, गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? Option A disk unit, option B modem, option C ALU या फिर ऑप्शन डी कंट्रोल यूनिट। दोस्तों गणना और तुलना के लिए यदि हम एएलयू की फुल फॉर्म देखें तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, तो दोस्तों नाम से ही पता चल जाता है कि एएलयू का यूज हम गणना और तुलना के लिए करते हैं। अर्थमेटिक मैथमेटिकल ऑपरेशन हो गया, लॉजिक मतलब तुलना हो गया, यूनिट आपकी इकाई हो गई। तो दोस्तों एएलयू इसका आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन सी। प्रश्न संख्या दस, कंप्यूटर के अधिकांश प्रोसेसिंग किसमें होती है? कंप्यूटर में जो अधिकांश प्रोसेसिंग होती है वो कहाँ पर होती है? तो दोस्तों ऑप्शन सी सीपीयू में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो के ये दस प्रश्न आपके आने वाले एग्जाम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। मुझे दीजिए इजाज़त, बहुत बहुत धन्यवाद।